अब तक आपने देखा, फातिमा के आका निजाम की मौत के बाद दस्तूर के मताबिक अब फातिमा को ईत के अगले दिन जिंदा गार देने का हुकम दिया जाता है ईत की अगले दिन, अब इंकाकजातों पर अपनी महर लगा दे रजिया सुल्टान अल्तमश से फातिमा की जान की बक्षीश मांगती है अबू, बचा लीजे फातिमा को लेकिन रिवायतों के आगे सुल्टान के भी हाथ बंदे हुए है सल्टनत के फैसले मर्जी बेने उसूलों पे किये जाते है रजिया ठान लेती है कि वो कैसे भी फातिमा की जान बचा कर रहेगी लेकिन शम्शाद रजिया की गुस्ताकी से खफा उसे कैद खाने में डाल देती है कल सुभा का सूरज उगने तक तुम इस कैद खाने में बंद रहोगी तबी रजिया की बड़ी बहर, शाजिया से पता चंता है कि सुल्टान के पहले चार सिक्वों को हासिल करने वाले चार पाक जबानों को मुह मांगी मुराद मिलेगी रजिया ठान लेती है कि उसे कैसे भी एक सिक्का हासिल करना है और उस सिक्के की बदालत, हम अपनी मूमांगी वो रात में पातमा की जान की बक्षीश मांग लेंगे। रजिया कैत खाने से फरार हो जाती है, और सभी रिवायतों को तोड़कर हिलाल चंद की चौती गवाही देकर नगाड़ा भी बजा देती है। इस बात से अंजान की उससे बहुत बड़ा गुना हो गया है। इस लड़की ने तो सारे हादे दोड़ती। गुना किया इसने गुना। अब आदे। अरतन, सरे आम ये ऐलान हो कि आवाम में से अभी कोई भी रुखसत नहीं होगा। यूंके चांद की कवाही अभी पूरी नहीं है। प्रॉपके मुणतस मुणतस यूंके मुणता पर रचं़ ऑनकोन करेसं प्रादिन अप्राप्डार को अगर में पर खेंगा इंड़ से छिप डूम है, सिंड है डिएन कि में अगर नहीं है. रिवायत के मुताविक तीन काजियों की गवाही के बाद सुल्तान या उसके खून के रिष्टे का कोई शख्स चौथी गवाही दे सकता है वजिया ने जो किया वो एक संगीन गलती जरू है लेकिन जुर्म नहीं गुस्ताखी मौफ़ो सुल्तान तुर्के शाही रिवायत एक लड़की की गवाही को नहीं मानती फिर चाहे वो सुल्तान का अपना ही खून क्यूना हो प्रिश्रदादी रजिया की गवाही आधी मना आधी मना आधी मना आधी मना आधी गवाही? पर गवाही तो चार लोगों की हुई थी ना? तीन काजी और एक हम हमारी आप से इलतजा है सुल्तान कि वक्त की नजाकत को देखते हुए उलेमा को ये फैस्दा लेने की जासत दी जाए ये आधी गवाही उन्हें कुबूल है या नहीं? पर मेरी गवाही आधी कैसे? क्या काजी उनकी और मेरी नजर में कोई फर्क है? क्या मेरे देखने से वो मुबारक चान आधा हो गया? आप सब लोग ये फर्क क्यों कर रहे हैं? क्योंके ललकियों का हम सब की नजर में कोई वजूद नहीं होती है तारी कवाहे सुल्तान, चान्द की कवाही हमेशा से चार काजी देते आए हैं इसलिए आपकी कवाही आधी मानी जाएगे आपकी कवाही? प्रड़र्ड़ा कि आधी गवाही हम यहां खड़े सभी मोहत्रम से यह पूछना चाहेंगे कि क्या ये गुना नहीं है कि एक पूरी लड़की को आधा बताया जा रहा है कि यह हमारा वजूद आपको आधा नज़र आ रहा है उस अल्ला पाक ने था हमें पूरा बनाया था फिर आप किस बिना पर हमें आधी कह रहे हैं आधा दर्जा दिया जाता है इसलिए आपकी कवाही भी आधी ही मानी जाए कि शैदाली आपकी दरीलों से परसों से चली आई हुई रिवायतें नहीं बतरी जाए सरा गौर से देखिये हमारे साय को क्या यह आपको आधा नजर आता है कानून दीन मजभ रिवायत तहजीब इन सभी की मालूमात आपको उमसे कई जादा है लेकिन सही और गलत के फैसले पन्नू पे लिखे अलफाजों से नहीं अकर और समझदारी की बुन्याद पे किये जाए रस्या खोगे तुमारा तमाशा अंदर आजाओ और ये तमाशा अम्मी इसका कुछ नहीं हम और को एक लब हेवे पूर से आधी कह दिया गया सरे आम जली हे कर दिया गया वो कुछ नहीं कोई हमें समझाएगा अम्मी कि क्या औरतों के और मर्दों के खून के रंग में कोई फर्क है धड़कने वाला दिल हम औरतों का मोम का और मर्दों का पत्थर का होता है यह कैसी रिवायत है कि कैसी तहसीब है जो एक औरत को आधा बोलते हुए शर्मिन्दा तक नहीं होती इस लड़की की बेवानी फर्यादों को नजल अंदास किया जाए अल्ला इस पे रह्म करे आप सब अपना फैसला सुने शहजादी रजिया की खैर जिम्मेदाराना हरकत और उनकी नादानी से हुए खलल की वज़े से अवान तक खलत पैगाम पहुचेगा इसकी भरपाई के लिए फुल्तानल तमश्क सरयाम अपनी रियायत से कौफी मांगनी हो कौफी मांगनी हो कौफी मांगनी हो अजिया आए भी यह तास्टानल में लिए तुम्हर तिलको खुशी रस्या अश्टुम्हर यह तुम्हर यह तेलको खुशी रस्याँ कि वचे से तुम्हारे अभू को सारी आवाम के सामने सर्जु खाना पड़ रहा है कि इससे बड़ी और क्या सजाद होगी तुम उसे कि शाबाज रज्या बहुत खूब तफा दिया तुमने तुम्हारे अभू कुई पर अम्मी अभू माफी मांगेंगे इत के दिन पर पूरी आवाम के सामने वो भी एक ऐसी गलती के लिए जोनोंने की ही नहीं ये बात तुम्हें सोचनी चाहिए थी रस्या अगर तुम कैद तोड़के ये तमाशा नहीं करती तो तुम्हारे अभू को ये शर्मिंदिगी नहीं उठानी पड़ती सुल्तान को सरयाम बेज़त करने की जिमता सिर्फ और सिर्फ तुम और कोई नहीं तो पिर नानी जान हमारी घर्टियों की सजा अभू को क्यों अभू माफी नहीं मांगेंगे ये गरती हमने की है और इसे ठीक भी हम ही करेंगे हम आधे ही सही शाजिया आपी दानी चान के पीछे छुपके कोई हल नहीं निकलेगा शाजिया आपी बताइए सबको कि आपने भी हमारे साथ हिलाल चान का दीदार किया था चान मुबारक आपी या तुम अब चौती गवाही हमारी होगी अगर आप गवाही देंगी तो आपकी गवाही भी आधी मानी जाएगी फिर आपकी आधी और हमारी आधी बिलके पूरी गवाही हो जाएगी अगर आपकी अभू को सबके सामने बेज़त उने से बचा लीजे खमरदार रस्या जिन गुनाहों से तुम्हें तौबा करनी चाहिए उन्हीं गुनाहों के साय में तुम अपनी बेहन को कसिट रही हो अपनी नाव पर्मानी को इतनी हवा मत तो कि वो सुल्तान के तक्त पर आंधिया बनकर मंदाने आंधियों का खौफ उन्हे होता है जिनके तक्त और ताज हवाई किलों पे कायम हो कुस्ताखे के लिए मुआफी चाहेंगे वालिदा सुल्ताना इसलतमश के पाओं आज भी जमीन पटिके हैं गुना गुना तो यकीनन हुआ है और उसकी सजा भी बेशक मिलेगी लेकिन किसे इस सल्तनत की शहजादी को या खुछ सुल्तान को अज एक रिवायत टूटी है लेकिन उमीद बरकरार रहे आज एक नई मिसाल कायम हो की राना मार्तन अवाम के सामने एलाम किया जाए कि हम बहुत जल्द उन से रूबरू होंगे अबू अब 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 ऐसा मत कीजिए हमारी गलतेयों की सजबने आपको मत दीजिए कर दो कि अच्छी पेगाम दिया जाता है कि अभी थोड़ी ही देर में सुल्तान अलतमश्ट आप तभी से मुखापिभ होंगे के अभी ज़र लड़कीों को सार इतनी नचड़ाओ कि वो तारौब जाने लुगी बिल्कुल सही बिल्कुल सही हि也flb हमें आप से ही एउमीद नहीं थी आपने हमारे साथ क्यूं ने दिया हैं सबके साथ में बोला क्यूं नहीं कि आपने भी आपने आप देखा हैं आप समझ नहीं रहे हैं आपी वक्त नहीं है हमारे पास फातिमा के सर पे अब भी मौत की तलवार लटक रही है और अब्बू को भी कितनी जिलत से नहीं पड़ी फातिमा के बारे में ना से कबसे कब अब्बू के बारे में तो सोचती हैं हम अब्बू के दामन पे तो दाग नहीं लगने दे सकते ना खवरदार अजिया जो इसका अलजाम तुमने हमारे सर दिया तो अब्बू को बेज़दी के कगार पे लाने वाली तुम हो ना तुम कैद खाने से भागती और ना यह सब होता और अब्बू के इज़दी तुम्हें इतनी परवाती तो तुमने शर्म और लिहास को ताक पर रखकर तर्याम नगाड़ा क्यों बजाया और अब्बू के इज़दी की दुहाई दे रही हो खामोश लड़कियों इस हरम को उचियावा सुनने की आदत नहीं है हम ये तो नहीं जानते रज्या कि तुमने ऐसा क्यों किया किस लिए कि लेकिन इतना जरूर जानते हैं कि आज तुमारी हरकत से सुल्दान की आन पान और शान पर उंगलियां उट ले हैं अपने अभू का सर नीचा करने में तुमने कोई कसल बाकीने चोरी पार में फैंकिन इसकी सजा नहीं देंगे आपमें तुम्हारा converge तुम्हारा एसा से जुर्म ही अब तुम्हारी सजा है हम मानते हैं कि हम आप सब के कुलेगार हैं पर नानी जान अब्बू को बचा लीजे अगर वो हमारे अब्बू है तो वो आप सब के सुल्तान भी तो है ना और सुल्तान तो जमी पे अल्ला का साया होते है ना तो क्या आप अपने अल्ला को ऐसे शर्मिन्दा होने देंगी क्या नाना जान जिन्होंने अभू को सुल्टान बनाया अगर आज वो जिन्दा होते तो क्या और ये बात गवारा होती की अभू पूरी आवाम के सामने मुआपी मांगे नहीं नानी जान हमारी आप से गुजारिश है नानी जान इस सल्तनत की सुल्टान को रुस्वाओने से बचा लीजे बचा लीजे नानी जान तुम्हारी लड़की तो गुस्ताखियां करती रहेगी लेकिन हमारे जीते जी हम सल्तनत की आपरो और इस्जत को निलाम नहीं होने देंगे पादर बाम लाहिजा भोशिया वालिदाए सुल्ताना शम्शाद बेगम तश्रीफ ला रही है हमारा सज्दा को बूल कीजिए सुल्तान सलाम वालिदाए सुल्ताना आप यहां सब खेरियत तो है गुस्ताखिय माफ हो सुल्तान खेरियत तब बरकरार रहती है जब हवाएं उल्टी ना पहे हम आपका इशारा समझे नहीं क्योंकि हवाओं का रुख बदलना ही तो नियम है यकीनन लेकिन तबदिलियों की हवाएं गुस्ताख हो रही है सुल्तान रजिया की बेबाग हरकतों में आप इनका असर खुब देख सकते हैं हमारी निगाहें जो देख रही है क्या आप भी वहीं देख रही हैं वालिदाए सुल्दान बात अगर नजर ये की है तो हमारी नजर आपका ओदा इस बात की जाज़त नहीं देता सुल्तान कि आप सरे आम अवाम से माफी की फर्याद करें सुल्तान फर्याद नहीं फर्मान जारी करते हैं आपका ये माफी नामा सल्तनत की बुन्याद जड़ से हिला देगा तो इस मसले के हल के लिए आप क्या राय दें हमारा अश्याना चलता है तो बेशक चला करें इन हवाओं को डोग दीजिए सवाल सारे जमन का है रज्या को सख से सख सजा सुनाई जाएं ताकि तारीक इस बात की गवा हो और आवाम तक ये पैगाम पहुचे कि रिवायतों से खिलवार करने वाली शैजादी को भी सुल्टान के उसूल नहीं बक्षा सुल्टान का इंसाफ खोन के रिष्टों से तहीं ज्यादा उपर है अम्मी अम्मी हमें बहुत डर लग रहा है अब क्या होगा अब उन्हें अवाम से एक मौफी मांगने का फैसला ले लिया है या फिर वो नानी जान की बात पर अमल करेंगे फिक्रमंद होकर आस्मान से कौन से तारे तो लाओगे गुलकन बिज्जी तो गिरी है दामन में आग लगेगी ही दामन किसी का भी हो चलना तो दोनों सुर्टों में हमें है नानी जान एक तरफ सुल्तान है हमारे शोहर उसी तरफ रज्जीया हमारी बेटी एक सुल्तान अमाम से माफी मांगेंगे तो इस सल्तनत की मल्ले का हार जाएगी और अगर रज्जीया को सजा मिली तो माहर जाएगी फिक्र मत करो कुतुब जान हम सुल्तान अलतमश के तौर तरीकों से वाकिफ हैं जहां समशाद बेगम की सोच खत्म होती है माह से सुल्तान अलतमश की सोच शुरू होती है वालिदाय सुल्तान के जजबे को हम सलाम करते हैं लेकर अवामी फैसले महल की चाड़ दीवारों में अवाम में लेने काई है आज तक जिन लोगों ने गुनाख किया है उनकी सदा एक सुल्तान ने दी है आज देखते हैं कि ये अवाम सुल्तान के गुनाहों के लिए क्या सदा मुकरर करती है अपू अवाम में तो अरगेज मत कीजे हमारे गुनाओं की सदा हमें आपको मत दीजे हम किसी को किसी के गुना की सदा देने नहीं जा रहे हैं हम ये तै करने जा रहे हैं कि क्या गुना है और क्या नहीं झाल झाल झाल